क्रिस्टल बॉल मुझे जल्दी से भविश्य दिखाओ मैं देख रहा हूँ अब तुम्हें चोरी और आग के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं तुम जल्दी ही एक अमीर इंसान बन जाओगे यह तो बहुत अच्छी खबर है मुझे जाके अपनी बीवी को बताना चाहिए क्या यह भविश्य बताता है क्रिस्टल बॉल मुझे इस आदमी का भविश्य बताओ अगर तुम्हें एक अच्छा जीवन जीना चाहते हो तो तुम्हें मिठाई छोड़नी होगी और कस्रत शुरू करनी होगी वो भी आज से ही मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा अगला कौन है मैं हूँ फिर से आप क्या इस बार तुम मुझे मेरे होने वाले पती का नाम बताओगे उस उसका नाम यह नहीं हो सकता जो मेरे फूल तुमारे लिए काफी नहीं है शांत रहो शांत रहो क्रिस्टल बॉल उसका नाम बताओ मुझे ओ जादूई किस्टल बॉल मुझे उसका नाम बता दे मुझे उसका नाम बता दे कौन है वो क्या तुम जल्दी बताओंगे उसका नाम ठीक है अब मुझे तुमारी काबलियत पर शक होने लगा है कि तुम कुछ बता भी सकते हूं क्या तुम्हें मिला मुझे उसका नाम तो नहीं पता चला पर मैं उसे यहीं आसपास देख रहा हूं सच में कहा है वो जाओ जाकर बाहर देखो वो बाहर ख़़ा है सुरो रुको तुम आखिरकार मैंने तुभी ढूड़ी लिया मैं बेकर की बेटी हूँ और मेरी शादी तुमसे होने वाली है शादी बच गया वो लड़का दिल्जस्पी ले रहा है उसने ये भी बताया कि इस साल के अंतक एक छोटी सी लड़की पैदा होगी मैरियन सिंसन को मैरियन सिंसन को पहले से ही चार लड़किया है और ये सब ही जानते हैं इसमें कौन सी बड़ी बात है कि उसने ये बता दिया कि उसे फिर से लड़की होगी और उसने ये भी बताया कि तोमस की दादी अगले हफते बिमार होगी और ये कोई नहीं बता सकता और उन्हें बुकार भी होगा आधे से ज्यादा लोग मौसम की वज़ा से बिमार हुए हैं इसमें कौन सी नई बात है और बुड़े लोगों पर इसका ज्यादा असर होता है ये बात तुम मीशा भी बता सकती है पर मा वो चुप हो जा कैथरी तुम मा को गुसा दिला रही हो समझी तुम दोनों गुसा दिला रही हो अब जाओ यहां से मुझे आराम करना है जी मा उसने ये कैसे बताया कि बेकर की लड़की की शादी इतनी अच्छे लड़के से होगी ज़रा रुको कैथरीन हां मा तुमने बेकर की बेटी कहा हाँ सबसे बड़ी वाली जिसके बारे में आपने कहा था कि शादी नहीं होगी जब हम उसकी बेकरी में गए थे तो वहीं हमें सामान दे रही थी और जैसे ही उसने पैसे दिये उसे वो लड़का वहीं मिल गया उसी दंबू के बाहर था वो उन्होंने ये बात बता भी दी है कि अगले हफते उन दोनों के शादी है सिंड्रेला सिंड्रेला मुझे इस बात का जवाब चाहिए कि आखिर तुम्हें इतना वक्त क्यों लगा मैंने तुम्हें कई बार पुकारा था क्या हुआ आपकी तबियत ठीक नहीं है जब तुम्हारा काम हो जाए तो मैं चाहती हूँ कि तुम गाउं जाकर उस भविश्य बताने वाले को यहां बुला कर लाओ भविश्य बताने वाला हाँ ठीक है मा मैंने उसके बारे मी सुना है वो जादू ही खोला इस्तिमाल करता है क्या वो मुफ्ति में बताता है आश ऐसा ही हो क्योंकि मेरे पास कुछ नहीं है मुझे अपना भविश्य जानना है हमें गाउं पहुचना होगा क्योंकि उसे डू काश वो यहां मिल जाए है वो किस तरफ गया पैच कुछ मिलेना भी या नहीं हमको शायद वो कहाँ छोड़ कर चला गया हो पुझे भूख लेगी है पैच कहां जा रहे हो मैं जानती हूं तुम भूख के हो पर तुम ऐसे लोगों को खाने के लिए परिशान नहीं कर सकते वापस आओ पैच यह तुम्हारे कुट्टे को क्या हो गया है मुझे लगता है तुम्हें इसे बांद कर रखना चाहिए मुझे माफ कीजिए वो ऐसा कभी नहीं करता है अगर तुम लोग सच मुझ भूखे हो तो तुम लोग वहां दुकान से जाकर ले सकते हो पर मेरे पास पैसे नहीं है क्या आप मेरे दोस्तों को कुछ दे सकते हैं ताकि वो आपका पीछा छोड़ दे हाँ बिल्कुल अगर तुम चाहती कि यह सब में उन्हें खाने दू तो तुम्हें उनके पैसे दिने पड़ेंगे समझी हाँ हाँ चलो पैच हमें भविश्य बताने वाले को ढूणना है वरना जब हम घर पहुंचेंगे तब मां हमें सजा देंगी भविश्य बताने वाला है रुको मैं तुमारी मदद कर सकता हूं उसे धुणने में हाँ सच में इसकी बात मत सुनो शिंडियला यह बहुत चालात लड़का है मत सुनो इसकी अरहां मेरी बात सुनो तुम्हें तो पैसे दे नहीं होंगे क्योंकि वो बिना पैसे लिए किसी मुझे लगता है कि वो लड़का भविश्य बताने वाले को जानता है हां लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि उसे भेजी देगा पर अगर उसने नहीं भेजा तो हमें मां के गुस्य का सामने करना पड़ेगा मैं मा को बता दूँगी कि यहां क्या हुआ अभी हमें घर जाना होगा क्योंकि मुझे रात का खाना त्यार करना है शलो पैच पहले मैं पूँचूँगी उससे अपने बारे में कीसलिए मुझे सबसे पहले भविश्य जानना है यह सही नहींना ने कहला था मेरा पहला हक है जानने का पहले कौन जानेगा इससे कोई फर्क नहीं पड़ता बहविश्य तो वह रहेगा न सिंड्रेला भविश्य बताने वाला कब आएगा तुमने उसे ढूंडा तो है ना नहीं अभी तक नहीं क्या मैं अपने भविश्य के बारे में कभी नहीं जान पाऊंगी इसकी वज़ा बताओ एक लड़के ने कहा है कि वो उसे यहां भेज देगा क्या तुम उस पर भरोसा क उसे मिलना चालता है महमान वो भी इस वर हमालकिन वो एक बुज़ूर्ग आद्मी है उन्हें यहां भेजा गया है कहते हैं कि वो भविश्य वक्ता है उन्हें अंदर भेजू वह आ गया मैं भविश्य बताने वाला हूँ मेरी क्रिस्टल बॉल आपका भविश्य बताएगी क्रिस्टल बॉल आपको जो भी जानना हो बताईए मुझे मैं क्रिस्टल बॉल से पुछ कर आपको बता सकता हूँ यह आपको आपका भविश्य बता सकती है पहले मैं जाओंगी जिन मैं ही तुम नहीं जाओंगी जाओंगी किदर से जाओं मैं ओ मां यह बिन बताय कहा जा रहे हैं क्या आपकी मदद करूं आज काफी थकावट भरा दिन था और आपने मेरी खातिदारी भी नहीं की इसलिए मैं खाना खाके सोना चाहूंगा यह आप कैसी बात कर रहे हैं आपको जो भी जादना मैं सुभा बताऊंगा अच्छा ठीक है हम सब सुभे तक रुकेंगे सिंड्रेला इन्हें अपने साथ रसोई में ले जाओ और कुछ खाने को दे दो तब तक मैंने ही चाहती कि मुझे कोई परिशान करे समझी हां और मैंने ही च और हाँ देती हूं देखो जे कितना बुक्कर है पाच्वी वार खा रहे हैं मुझे फिक्र है कि आपका पेटना दुखे इतने सारे सूप से बात अगर खाने की हो तो मैं सब कुछ खा लेता हूं अरे आप आज एक छोटे से कमरे में सोएंगे पर वहां का नजारा बहुत अच्छा है लेकिन अगर ये वहां सोएगा तो सिंड्र अला कहां सोएगी पिट्र नहीं ये मेरा कमरा है उम्मीद करती हूँ यहां आपको अच्छे से निंद आएगी आप आराम कीजिए तुम कहां सोओगी फिर अगर मेरा बस चलता तो मैं वहां उपर बातलों में सोती पर आज की रात में किचन में सो जाओंगी कर मिलते हैं कोई जरूरत हो तो आवाज दीजिएगा कितनी प्यारी लड़की है क्रिस्टल बॉल मुझे इस खुब सुरत लड़की के भविशे के बारे में बताओ और कुछ नहीं हिर से कोशिश कीजिए मुझे यकीन है इसकी शादी राजकुमार से होगी क्रिस्टल बॉल आप से सहमत नहीं है महतर्मा इन लड़कियों की शादी राजकुमार से नहीं होगी मैंने आपके लिए इतना किया और आप एसा भूश बता रहे हैं काश की मैं सच्चाई को बदल सकता लेकिन मैं वही कहता हूं जो किस्टल वॉल मुझे दिखाता है मैं समझती हूँ आप यहीं रुकिये मैं आभी आती हूँ क्या अब मेरी बारी है नहीं बिलकुल नहीं जड़ा देखूं तो हाँ ओ नहीं सिंड्रेला अंदर बहुत धूल मिट्टी है जाओ जाकर सफाई करो उसके बाद सब के लिए चाय बना कर लाओ आप इन्हें मेरी गुडिया नहीं दे रही है ना यह मेरी मा की निशानी है मैं तुम्हें फिर से नहीं कहूंगी जाओ अंदर सफाई करो इस खास बुडिया के तुम्हें बहुत अच्छे दाम मिल सकते हैं ओ शुक्रिया यह बहुत सुन्दर है क्या जाने से पहले एक बार फिर से भविश्य बताना चाहोगे मैं कोशिश करता हूं क्रिस्टल बॉल मुझे इन दो प्यारी लड़कियों का भविश्य दिखाओ यह तो अविश्वस्नी है मेरे बारे में बताओ न आप एक बड़े महल पर राज करेंगी मैं एक राजकु मुझे पता था हमारे अच्छे नाने वाले हैं कि अब इतना भी मत रो चिंता मत करो सिंड्रेला हम क्याचा मी तुमारी गुडिया वापस लेए है तुमारा बहुत-बहुत शुक्रिया मुझे तुम सब पर बहुत भरोसा है मेरी मां हमेशा मेरे पास यहां मेरे दिल में है और वो गुडिया मेरे लिए कीमती है जोटिस से गुडिया ले लेंगे टरो मिद्र वो हमें वापस कर देगा तुम सही कह रहे हो पियर इन्हें घर पहुंचा दो जी मालकिन आईए आईए भैठिये आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी पैच रुको तुम इसे फार दोगे हमें उनको पीच्छे करना होगा यह नहीं हो सकता वो गाड़ी से जा रहे हैं हम कर सकते हार मत मानों सिंड्रिला यह तो किसी ने निशान छोड़े हैं कौन हो सकता है चूचू और भिंगो मुझे उनके खाने के लिए चीज सैंड्विच बनाने होंगे मेरे लिए भी अहां जरूर तुम्हें क्या हो मैं तो बस तुम्हारे आंसों रोकना चाहता हूं कोशुश करूंगी बस यही रोक दो देखिए अगर आप चाहते तो हम आपके घर भी छोड़ सकते हैं आपको हमें कोई तकलिफ नहीं है इसकी जरूरत नहीं शुक्रिया मुरी आत्मी किर शक्षक्रे वातम मताल भात साफ भी जरू किरू तुम – मुऌजी गहे हूं यह मेरी समस्या नहीं है पर मैं तुम्हारे लिए उदास क्यों हो सिंड्रेला तुम्हारे पास घर है परिवार है वो सब कुछ है जो मेरे पास नहीं है तो क्यों चलो देखते हैं किस चीज़ का व्यापार करो आज में शायद इस बरतन का यह आख करना सिंड्रेला वो बुट्ठा हाट से निकल गया हम उसका पीछा कर रहे थे पर वो भाग किया जवार लड़के की तरह भाग रहा था बिलकुल अहां वो ऐसे भाग रहा था इधर से उधर हाट जगा तुम फिकर मत करो हम उसे ढूड़ लेंगे लोग यहीं है अब हम क्या करेंगे सिंड्रेला है तुम तो वही हो जिस से मैं कल मिली थी तुम यहां क्यों अड़ीज तंड़ मेरे गुडिया के साथ क्या कर रहे हो उस बहुश्य वक्ता ने यह मुझे दी थी हाँ यह मेरी है यस गुडिया मेरे मूह की आखरी निशानी है उन्होंने यह मुझे दी The कि मुझे वापस दे दो पोलो तُम्हें इसके बदले में क्या चाहिए और मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हूं उसभविश्य वक्ता ने मुझे बताया था कि यह गुडिया बहुत पी कीमती है इसका क्ँमत चुक और ले जाओ यह सही नहीं है तुम बहुत बुरे हो क्या तुम्हें किसी की भावनाओं के कदर नहीं मुझे दो वो नहीं मैं तो बहुत ख़लूस और खुदगर्ज लड़का हूँ ना जिसके पास एक गुड़िया है कुछ ज्यादा ही छुड़ बोल रहे हो तुम सिंड्रेला इसकी शरीर की गंद बिल्कुल वैसे ही है जैसे उस भाविश्य वक्ता की थी हाँ इसकी लंबाई भी उतनी है और यहां कौन रहता है वह भवश्य वक्ता और कौन है है तुम क्या कर रही हो ये सब क्या है बताओ मुझे डाढ़ी और मु Onion तुम वह भवश्य बताने वाले की आक्टिंग कर रहे थे तुम सब को जूट पूर रहे थे ये सब भगवास है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा तुम क्या कह रही हो सिंड्रला तो ये कपड़े कौन पहनता है बोलो मुझे नहीं मालूम यहां के मालिक से पुछो एक दिन के लिए इतना जूट काफी होता है दरसल मैंने ही वो पोशाक पहनी थी और भविश्य वक्ता होने का ढोंग कर रहा था क्यूंकि लोग मुझे वो चीज़े देते हैं जिनका मैं वेपार कर पाता हूं मैं यही काम करता हूं यह मैंने इसे क्यों बताया है अब जाने भी दो मुझे मैं वादा करता हूं मैं ऐसा पिर कभी नहीं करूंगा अब मैं चाहती हो कि तुम मेरी मा के पास जाओ उन्हें सब कुछ सच बताओ और यह वापस दे दो पहली बात तो उनका कोई हक ही नहीं बनता ही है मुझे देने का यह तुम्हारी है मैं उन्हें कह दूँगा कि मैंने तुम्हें यह वापस दे दी है मैं सब सच बता दूंगा उन्हें इसमें मेरा नुकसान ही क्या है यह नहीं तुम यहां क्या कर रहे हो मेरी प्रिस्टल बॉल ने आपकी बेटियों के वारे में कुछ नई बाते बताई हैं सोचा आपको बता दूं मुझे लगा कि आप वह बाते जानना चाहेंगी क्या है वो चलो जल्दी से बताओ मुझे उस दिन मैंने जूट कहा था मौतरमा क्या आ बहुत मज़ा आया उसने तो तुम्हारी गुडिया का जिक्र भी नहीं किया सुना तुमने अब मुझे आखरी भविश्वाननी करने दो ठीक है सिंड्रेला तुम्हारा भविश्टी तो सच में बहुत सुने रहा है मुझे यह सुनके अच्छा लगा तुम बहुत अच्छ का सामाल रख लो दोस्त शुक्रिया अपना ख्याल रखना सिंड्रेला अलविदा फिर मिलेंगे यान कि मुझे लगता है यह लड़का अकेला है मुझे भी पर उसने तुम्हारे बाविश्वी के बार में बिल्कुल सही कहा है कि मुझे तुमसे बात करनी है तुम्हारे भविश्य में बदलाव है आज से तुम कड़ी मेहनत करोगी और सबसे अच्छे से पेश आओगी समझी तुम दोनों